नमस्कार दोस्तों एके भी टेक्निकल में आपका स्वागत है दोस्तों तो आज हम लोग कुछ और सीखेंगे बनाना तो मैं पहले अभी आपको दिखा देता हूं मेरे साथ कुछ प्रोब्लम हो चुका है और यह प्रोब्लम क्या है वो आप देख लिए यह हमारे पास जो दे करनं मैं आपको बता देता हूं इसी तरह का मेरे पास एक और केस था जो खराब पड़ा हुआ था लेकिन मैंने सोचा कि इस है यहां पर पूरा हीट हो रहाता तो आज अम लोग इसको बनाना सीखेंगे और मतलब बनाने की कोर्सिस करेंगे देखते हैं बनता एक नहीं नहीं बनेगा तो मेरा बहुत सारा डेटा जो है लॉस हो जाएगा तो चलिए दोस्तों इसे हम अभी बनाना सीखते हैं तो दोस्तों देखिए इस हार्डिक्स का यही लौजिक बोड है और इसमें बहुत सारा डेटा है दोस्तों तो यह ज़ारे इसे निकालना मुझे बहुत जरूरी है अगर ये हमें logic board खरीते हैं तो हमें कंश f enteredud लग जाएगा लेकिन इसे हम लोग vos क्ष Prep ecosystem आप से फिर और जाएं ज्यादा तो नहीं जैसे मालेजीए यह और बाषटबों हो यह खराब हो हुआ है यहां पर बहुत ज्यादा हीट होता है तो हम लोग क्या करेंगे पहले इसे चेक करेंगे यह दोनों डायोड को चेक करते हैं अगर डायोड हमारा खराब होगा तो तो short circuit के कारण भी यहां पर हमारा हीट होगा तो पहले हम लोग इससे चेक कर लेखते हैं अब मीटर को देखिए continuity में लगाएंगे यानि कि देखिए यहां पर भीप मार रहा ठीक है अब हम इस डायोट पर बारी बारी से चेक करेंगे जैसे यहां पर एक चोर पर रखेंगे और दूसरे चोर पर दूसरे प्रोब को रखेंगे और यहां चेक करेंगे तो यहां देख यह हमारा जो है सोड बता रहा और यह दायोड जो है वो बिल्कुल सही है 700 के रेंज में यह नहीं कि हमारा सही है तो हम क्या करेंगे इस डायोड को चेंज करेंगे और यह जो तो SMD डायोड है यह तो मिलेगा नहीं बहुत मुश्किल है पुराने स्क्रेप से निकाल के हमें लगाना पड़ेगा लेकिन हम क्या करेंगे इसमें 4007 जो डायोड आता है उसे लगाकर यहां पर चेक करेंगे तो इसे हम निकालते हैं भी कि अब हम क्या करेंगे कि सोल्डिंग आरे में थोड़ा सा रांगा लगाएंगे और यहां पर हीट करेंगे हीट होने के बाद दूसरे तरफ से इसे थोड़ा से उठाएंगे तो यह एक तरफ से निकल गया देखिए एक तरफ से निकल गया दोस्तों दूसरे तरफ से उसी तरह से करेंगे तो यह रखिए यह जो है निकल गया दोस्तों अब डायोड निकलने के बाद भी हमें यहां पर चेक करना होगा ग्राउंड से ठीक है ग्राउंड से यह कहीं सौट तो नहीं है यह वाला कट टेस्ट करते हैं तो यहां पर हम इस तरह से सोल्डिंग कर देते हैं भी कि अधिक तरफ से हो गया है कि अभी दूसरे तरफ भी हमने कर दिया है अब चेक कर लेते हैं पहले अब हम चेक कर लेते हैं इस दिए करने से कौई सौर्ट नहीं बता कोई सौट नहीं बता रहा है अब हम क्या करेंगे इससे अपने हार्डिक्स में लगाकर चेक करेंगे इस तो अभी हमने इसमें बोर्ट को लगा दिया, लॉजिक बोर्ट को, अब हम इसके केस में इसे लगा कर चेक करेंगे, काम करता है यानि, उसमें क्या हो रहा था कि ये लाइड जो है, बिलिंक कर रहा था, यानि कि हमारा जो सर्किट बोर्ड है, लॉजिक बोर्ड है, वो सौर् लिंग कर रहा था अब हम इसमें लाइन देकर देखते हैं क्या होता है तो लाइन अभी देखे लाइन हमने दे दिया है अब चालू करके देखता हूं क्या होता है यह देखे दोस्तों हमारा हांडिक जो है वो चालू हो चुका है वाँ वेरी गूड अब हम इसे कंप्यूटर में लगाकर चेक करते हैं यह हमारा काम करता है या नहीं तो दोस्तों देखे हमने लाइन इसमें दे दिया है ठीक है अब लाइन देने के बाद हम कंप्यूटर में इसे लगाते हैं अभी मैं आपको माई कंप्यूटर दिखा देता हूं यह आप देखिए यहां पर आपको दिख रहा होगा यहां पर देखिए अभी सिर्फ सी ड्राइब ही दिख रहा है अभी आप देख लिए देखिए यहां पर सी ड्राइब ही दिख रहा है अभी हम जैसे इसे लगाएंगे, इह देखें हमने लगा दिया है, USB ड्राइब को हमने यहां पर लगा दिया है, और देखें यह डितक्त कर लिया हमारा, जो ड्राइब थाज दोस्तो, आडिक्स का, वो देखें यहण डितक्त कर चुका है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ यह हमारा D आ गया, E आ गया, F आ गया, देखे यह सारा जो है डेटा यहां पे दीख रहा है। कि अ कि कि ढखे सारा डेटा यहां पे आ गया दोश्तों तो आपने देखा हमने किस तरह से अपने हर्ड डिस्क को रिप्यर किया है दोस्तों तो इस तरह का वीडियो पाओने के लिए इस-स चैनल झाल झाल